लेकिन इस बीच खबर ये मिल रही है कि बीबीसी जो आफिस से उस पर छापा पड़ा है इसको लेकर बीजेपी की प्रेस कॉंफरेंस जल रही है गौरा भाटिया की सुन लेते हैं सबसे पहले दुएश भावना से भारत के खिलाफ कारे करने का रहा है और कॉंग्रेस पार्टी को सबसे पहले तो ये याद करना चाहिए किस तरह से देश की प्रधान मंत्री श्रीमती इंद्रा गांदी जी ने खुद बीबीसी पे बैन लगाया बीबीसी रिपोर्टिंग करे निश्पक्ष पत्रकारिता करे भारत का सम्विधान ये हक उन्हें देता है लेकिन किस तरह की पत्रकारता की आड में एक एजेंडा आगे बढ़ाया जाता है वो मैं आपके समक्ष रख दू दू ने ने बढ़ाया बाया ने एक लोग्जारा ने ये लिए्टिंग पत्रकार जाए्ट कॉबट रख जाए्ट्रक्ष बीबीसी ने खिए बीबीसाट एम में एगएग्ग्एग्ण कार्च तरवप्रवब्ट्र्वण प्रोग्राम प्रेजेंटर रेफर्ड तू अ कमांडर अफ़ टेरिरिस्ट आउट्फिट अपरेटिंग इन कश्मीर अज क्यारिस्माटिक यंग मिलिटन्ट एक आतंगवादी जो भारत की अखंडता के खिलाफ शक्ति खड़ी हो रही है उसको बीबीसी ने बताया करिश्माई युवा उग्रवादी है करिश्माई युवा उग्रवादी ये किस तरह की रिपोर्टिंग है आप भारत में कारे करना चाहते हैं और भारत के संविदान को तार-चार करते हैं भारत की अखंडता को चोट पहुचाने का प्रयास करते हैं इसी तरह से पूरे विश्व में भारत अपनी संस्कृति अपनी विविदिता के लिए जाना जाता है यहां क्या त्योहार हैं सबके क्या भाव हैं वो बिना जाने BBC ने कहा होली इस फिल्थी होली इस फिल्थी फेस्टिवल BBC what do you know about the festivals of India and citing this example will go a very long way to show how venomous how shallow the reporting of the BBC is adding to that we all rivier father of the nation Mahatma Gandhi ji but BBC wishes to operate in India yet refuses to respect the icons of the country the BBC very categorically in a program and its presenter had the temerity to say that Mahatma Gandhi had failed in his attempt to liberate India in 1946 and BBC should definitely also pay heed to the words of UK's longest serving Prime Minister Margaret Thatcher she had called the BBC as Bolshevik Broadcasting Corporation these examples are very important for a fundamental reason and the reason is this that is I.T. survey BJP की तरफ से प्रेस कौन्फरेंस की जा रही थी गौराभाटिया कहरते कि देश नियम और समिधन से चलता है BBC और कॉंग्रेस का एजन्डा एक है ऐसे में कॉंग्रेस एता जारा हम रमेश क्या कुछ कहरे है इस पूरे मामले को लेका सुन लेते हैं इस प्रेस कॉन्फरेंस की गई जिसमें बीजेपी एक तरफ कह रही है कि देश्य समविधान से नियम से चलता है तो वही कॉंग्रेस जो है ये कह रही है कि पहले डॉकुमेंटी पे बेल लगाया और अब आईटी का छापा पड़ा है बीबीसी ऑफिस पर